चलिए, शुरुआत करते हैं वो कैबलरी की, बताएंगे कोई की, पहला वर्ड आज क्या पढ़ना है हम लोगों को? नहीं बताएंगे? वावाव, क्या बताएंगे? आज का पहला वर्ड है एडवाइस, बहुत प्यारा वर्ड है, देखिएगा, ए, डी, वी, आई, सी, भी होता है, और एक होता है, ए, डी, वी, आई, सी, दोनों में क्या फरक है? तो सी वाले को नाउन बोलते है, और सी वाले को क्या बोलते है? वर्ड बोलते है, ठीक है? तो, हाँ जी, noun मतलब सलाह, भब मतलब सलाह देना, सलाह देना, ठीक है? ये uncountable noun है, uncountable noun होने का मतलब है कि आप इसको कभी भी plural नहीं बना सकते, plural बनाएंगे तो गलत हो जाएगा, मेरी बास समझ में आ रही है, आप कभी भी इसको plural बनाएंगे, तो ये गलत हो जाएगा, advices नहीं कर सकते, हना? और advice सलाह देना तो तो है ही, हम sentence लिखेंगे तब आपको अच्छा से समझ में आएगा, ठीक है? बिना sentence लिखे समझ में नहीं आएगा, ये गेव मी एडवाईज, पहले बते ये sentence सही गलत क्या है? गलत है तो कैसे गलत है? देखिए, यहाँ पर जब हम बोलते हैं, अच्छा आयन लगा देंगें तो सही हो जाएगा, अच्छा आयन कर देते हैं, अच्छे लो, कमेंट में किसी ने कुछ लिखा है, देखने ही पैच फूट गया, अच्छे, फिर दुबरा में देखेंगे, देखिए, हमने अभी क्या बता है, कैसा नाउन है? कैसा नाउन है? अनकाउंटेबल नाउन है, तो अनकाउंटेबल नाउन के साथ कभी A या N लगता है, तो यही नगलती है, है ना, यहाँ पर सही होगा, He gave me some advice, ठीक है? बुले सर, अगर मिंदी में बुले कि उसने मुझे एक सलाह दिया, ऐसा लिखना चाहेंगे, तो कैसे लिखेंगे? एक सलाह दिया, ऐसा लिखना चाहेंगे तो, तो आप लिख सकते हैं, He gave me a piece of advice, अब सही हो गया, या तो ऐसे लिख हो, या तो ऐसे लिख हो, some से, क्योंकि advice uncountable noun है, किसी भी uncountable noun को direct तरीके से ए-n नहीं लगा सकते हैं, और नहीं उसको plural बना सकते हैं, अनलाइन सभी बच्चों को ये बात advice के बारे में clear हुई, हाँ है ना बूलिएगा, बूल सकते हैं, हमने setting कर दिया ऐसा कि आपकी आवाज recording में नहीं जाएगी, आप कितनों हला करते रहिए, जी good, कुछ लोग, चलिए बहुत अच्छी बात है, हम लोग अगला example लेते हैं, एक और, तैयार है ना, he, नहीं, teachers, dot dot dot, their students, their students to study hard, to study hard, full stop, और अब हम यहाँ दो option दे रहे है, एक दे रहे है advice, A, D, V, I, C, E, और एक दे रहे advice, A, D, V, I, S, E, बताइए, यहाँ कौन वाला होगा, जी, क्यों ऐसा होगा, हाँ जी, क्योंकि यहाँ verb की जरूरत है, उले कैसे पता चला verb की जरूरत है, तो भाई साब यहाँ subject है, तो यहाँ क्या होगा, verb होगा, तो verb के रूप में क्या लिखा जाएगा, A, D, V, I, S, E, हना, एदी हम S, इसको वाक्य बनाना चाहेंगे, तो याद रखिएगा, कि advice verb है, हाँ यहाँ ना बूलिए, advice किसी आदमी को दिया जाता है, हाँ यहाँ ना बूलिए, और कोई काम करने का advice दिया जाता है, हाँ यहाँ ना बूलिए, हना, जो advice देता हूँ subject बनेगा, कितना असान हो गया सीखना, जैसे, he advised me to teach English, ठेक है, I advise you to work hard, सलाह मैं दे रहा हूँ, और मेहनत कौन करेंगे, आप करेंगे, किलर है, हाँ, तो अब यहाँ पर 2 प्लस B1 के जगा, 2 प्लस B1 को हटा करके B4 लिग दिया जाए, तो sentence सही होगा कि गलत हो जाएगा, गलत हो जाएगा, तो यह common error point है, हाँ न आप दूसरे तरीके से भी इसका वाक्य लिख सकते हैं, जो आदमी advise दे उस subject हो जाएगा, फिर advise, हाँ न, और उसके बाद, जिस आदमी को सलाह देंगे वो, सलाह देंगे की, यह काम कर लो, यह तुम को काम करना चाहिए, हाँ या न, तो example के तोर पे हम कुछ लिखें, आप पचा लिजिएगा, I advised, मैंने सलाह दिया, किन को सलाह दिया, the students, किन को दिया सलाह, that they should work hard, अंदर should जरूर आना चीए, advise आया तो, आना चाहिए कि नहीं आना चीए, सोचो, should work hard, हाँ है न, बुली सर, इसमे एरर क्या दे सकता है, advise के बाद अगर to लगा दिया, advise to the students, और साफ से लिखते हैं आपके लिए मिटा के, ताकि आप अच्छे से समझ सके, ठीक है, advise the students तक तो ठीक था, हाना, अगर यहाँ to लगा दिया, तो यह क्या हो गया, गलत हो गया, advise के बाद कोई preposition नहीं आएगा, जिसको सलाह देना, उस अच्छे है, तभी न सलाह पता चलेगा अंदर, एक example और, नहीं इसी sentence को दूसरे तरीके से लिख देते हैं, ठीक है, आप चाहें तो इसी को लिख सकते हैं, I advised the students to work hard, पूरा that clause को हटा के सिधर two plus b one कर दिये, कर दिये न, और अर्थ वही रहा, सबको समझ में आ रही है न, बाते जो हम पढ़ा रहे हैं, हमने क्या पढ़ाया, advice एक uncountable noun है, इसको pullal नहीं बना सकते हैं, pullal बनाएंगे तो गलत हो जाएगा, an भी direct नहीं जोड़ सकते हैं, दू के बाद that clause की ये काम करना चाहिए, आप इस तरीके से वाक्य लिखो, चाहे इस तरीके से वाक्य लिखो, दोनों एक ही बात है, कोई अंतर नहीं है, सिर्फ एक ही बात को लिखने का दू तरीका है, online वाले बच्चों का clear हुआ होगा तो बता देना भई, चलिए, बहुत common error point पढ़ाया है, उसी common error point से related, common error point क्या पढ़ाया, कि advise to somebody नहीं हो सकता है, advise के बाद सीधे somebody आता है, बीच में to नहीं आता है, नहीं नहीं है to, तू लिखेंगे तो error हो जाएगा, गलत हो जाएगा, अब एक और example, दें की नहीं दें, advice के जगा suggest भी तो लिख सकते थे, हाँ कि ना, तो I suggested the students that they should, should तो इसमें भी आएगा suggest है तो, work hard, work hard, लेकिन point यहां होगा, कि suggest के बाद आपने उस आदमी का चर्चा किया, जिसको आपने suggest किया था, अब बीच में इसमें to लगाना जरूरी है, जबकि अर्थ वही है, suggest to somebody, बराबर advise somebody, यहनि हमारा point, star point क्या निकल के आ गया, हाँ ना, star point देखिएगा, कि suggest या proposed, यह दोनों के लिए, ठीक है, somebody के साथ two लगेगा, somebody के साथ, बराबर किसके हो जाएगा भाई सहब, बराबर हो जाएगा, advise, हाँ, के साथ अगर हम two लगाएंगे तो, गलत हो जाएगा, बास समझ में आ रही है, यहाँ पर, यह वला two सही हो गया, और इसमें, यह वला two, गलत हो गया, जबकि दोनों का अर बराबर ही है, याद तो नहीं रहेगा, आएकदम, बहुत ही important यह common error point है, कोई ऐसा exam नहीं है, जहाँ पर यह वला आज तक पुछा, नहीं गया, सब exam में पुछा गया, बाकि तो आप लोग समझदार, अरे वाज जीओ मेरे लाग, अब अगला word बुलिये तब मजाएगा, क तो उड़ जाएंगे और क्या, एरोप्लेन के spelling पूछा जाता है, spelling test में, हाँ, पी एले आई एन कौन बोले थे, यह क्या है, इसका मतलब होता है, पानी वाला जहाज, क्या फिर पूल रहे हो, सर का बात काट रहे हो न, हाँ, सर बोले पानी का जहाज, तो यह सर बोलना चाहिए, तो लोग कैसा student है, सर को एकदम insult फील करवा देता है, बात काट काट के, आगे बुलिये, संतोस, संतोस हो रहा पढ़ाई से, अहां, नई सुनाए पढ़ा, अस्पेलिंग, A-W-F-O-R-D, afford, क्या बोले हम, afford, भाई साब क्या है, भाई साब, वर्भ है, आप में से साइध ही कोई ऐसा चात्र हो गए, जो इस वर्ड को नहीं जानते होंगे, हम guarantee से बुलते हैं कि हर एक चात्र जानते हैं, आप बुलते हैं कि my papa can't afford your fee, sir, sir, मेरे पापा आपका fee afford, आप भी बुलते हैं, sir, I can't afford your fee, sir, it is too heavy, sir, बुलते की नहीं बुलते हैं, कि sir, हम आपका fee afford नहीं कर सकते हैं, बहुत ज़्यादा है, I can't afford your fee, यह हमेशा negative sentence में use होता है, किस में use होता है, negative sentence में use होता है, ठीक है, और afford जैसे बुलते हैं, इसका structure हम बता देते हैं सीधे सीधे, negative में रहेगा, तो can't होगा, afford होगा, हाँ है ना, और उसके बाद जो चीज afford नहीं कर सकते हैं, वो चीज, हाँ है ना, कभी कभी कोई काम करना afford नहीं कर सकते हैं, जो आदमी afford नहीं कर सकता हो, कौन बनेगा, subject, बुले सर इसका मतलब, afford नहीं कर पाने का मतलब, खर्चा नहीं उठा पाना, खर्च नहीं उठा पाना, अब तो कभी भूलने वाला बात नहीं होगा, example दें, तो समझ में आएगा, ठीक है, we can't afford a car, we can't afford a car, हम लोग car afford नहीं कर सकते हैं, मतलब, car का खर्च नहीं उठा सकते हैं, ठीक है, कोई काम करना afford नहीं कर सकते हैं, इसको भी देखिए एक example, 2 प्लस B1 वाला, दें के नहीं दें, ठीक है, very important chapter, is being, अच्छा सह नहीं लिखा है, यह ऐसी करता है, अच्छा सह नहीं लिखाता है, being, very important chapter is being taught, हना, so I can't afford to be absent, मतलब, बहुत important chapter चल रहा है, इसलिए मैं absent होना afford नहीं कर सकता हूँ, अब देखिए, कोई काम को afford नहीं कर पाने का मतलब है, कि आप को कर दीजेगा, तो loss हो जाएगा, खाया ना, अभी हम देख बोल रहे हैं कि very important chapter is being taught, बहुत important chapter पढ़ाया जा रहा है, इसलिए हम absent होना afford नहीं कर सकते हैं, देखिए, two plus b1, b1 है कि नहीं है, पढ़ाया गया है कि नहीं, two plus b1 आ गया कि नहीं आ गया, तो देखिए, मैं absent होना afford नहीं कर सकता हूँ, मतलब क्या, important chapter चल रहा है, अगर हम absent हो गए, तो हमेरा नुकसान हो जाएगा, हाँ या ना, जी, एक और example लिखते हैं, आजान शुरू हो चुका है, आजान शुरू हो चुका है, चलिए, अब grammar स्टार्ट कर लेते हैं हम लोग, आज हम लोग ज़्यादा word नहीं सीखें लेकिन जो afford word हम लोग सीखें हैं, ये बहुत-बहुत important word है, exam की लिहाज से, तो किर्पया इसको याद ना रखें, नेक्स्ट हम लोग आप grammar की तरफ चलेंगे, grammar कर लेते हैं, बताएंगे आप में से कोई की क्या पढ़ा रहे हैं, grammar में, पास्ट परफेक्ट पढ़ा रहे हैं, नहीं से अभी पास्ट परफेक्ट चल रहे हैं सर, पास्ट परफेक्ट, पास्ट परफेक्ट टेंस का हमने आपको क्या concept बताया था, कुछ याद है, क्या concept बताया था, याद है कुछ, बस simple, जो पास्ट के पहले हुआ होगा, पास्ट परफेक्ट होगा, हाना, इसमें हम लोगों ने before का example लिया था, आज भी ले लेते हैं, ठीक है, तयार हैं सब लोग, मेरे घर पहुँचने से पहले बच्चे सो गए थे, बच्चे सो गए थे, राइट, फिर से देखिए, एक काम की दो काम, क्या-क्या, मेरा घर पहुँचना बच्चों का सुना, पहले कौन काम हुआ था, तो जो काम पहले हुआ, वो कौन से टेंस में होगा, पास्ट परफेक्ट, बस याद का तो बात है, जो बच्चा को याद उफट से जवाब देगा, अजो काम बाद में हुआ, कौन से में होगा, बाद में हुआ वो किस में होगा, पास्ट इंडिफनिट में होगा, यहां तक तो कोई दिकत नहीं होना चाहिए किसी को अब जब translation बनाएंगे तो पहले किसको लिखेंगे इसको लिखेंगे और इसको बाद में लिखेंगे हाँ ना तो बच्चे सुगए थे the kids या children बोल सकते हैं had slept ठीक है और उसके बाद मेरा घर पहुँचना क्या I reached home ठीक है किस company काफे वी call डालिएगा before company काफे वी call डालाएगा अच्छा trip कर गया चले देखिए यहां तक तो कोई दिकत नहीं है इसमें हम variation डाल सकते हैं ठीक है variation क्या डालते हैं यहां देखिएगा मेरे घर पहुँचने से 10 मिनट पहले बुले जो variation हम डाल दियों आप कितना translation का किताब बनाते रहे यह नहीं मिलेगा right है के wrong है सब translation के किताब में सिर्फ एक ही चीज मिलता है मेरे घर पहुचने से पहले बच्चे सो गए थे मेरे एस्टेशन पहुचने से पहले ट्रेन खुल गई थी डॉक्टर के आने से पहले रोगी मर गया था हा या ना लेकिन 10 मिनट पहले मर गया था 15 मिनट पहले ट्रेन खुल गई थी आदा गंटा पहले बच्चे सो गया था, यह कहीं नहीं मिलता ऐसा, तो इसको सीखना चाहते हैं कि नहीं सीखना चाहते हैं, तो हमारा पहले नया variation वाला sentence क्या होगा, उसको लिख तो लें, एक बार, मेरे घर पहुचने से 10 मिनट पहले, क्या हुआ था, अच्छा, ममी डरा दियों कि सोजाओं नहीं तो पापा जाएंगे, कोई पापा नहीं नहीं है, उनलाइन में पढ़ने वाले, आप समझ रहे हैं, देखो हम क्या किये, वही काम किये जो हमेशा करते हैं, अब क्या करेंगे बताओ, अब पहले क्या करेंगे, बच्चे को सुला देते हैं, चले लीजे सुला देते हैं, दे किड्स हैड स्लेप्ट, हाँ की ना, और उसके बाद हम घर पहुंचें, आई, रिच्ड, होम, हाँ, थोड़ा सा और साफ करना पड़ेगा, क्यों ऐसा होता है, कि हम कुछ लिखते हैं, तो अगर बढ़ा जाता है, हैंड रिच्ड, होम, बात करें और, अब किस कम्पनी का फेवी कॉल डालिएगा, पहले कम्पनी का, बिफोर का डालिएगा, अगो का डालिएगा, बिफोर का डालना होगा, किस का डालना होगा, बिफोर का, लेकिन बिफोर आके लिए आएगा क्या, किस के साथ आएगा, हाँ, तो लिखना पड़ेगा, टेन मिनट्स बिफोर, नई, बताते हैं, ठीक है, एक बच्चे ने लिख दीजेगा before, घर से समझिए 10 मिनट, दूसरे बच्चे ने पुछा क्यों नहीं लिख सकते हैं तो इसका जवाब सुन लिजे कि क्यों नहीं लिख सकते हैं, जैसी हम बोलते है 10 मिनट्स, तो 10 मिनट्स क्या है? नाउन है, तो बिफोर क्या हो जाएगा? नाउन के पहले आता है, तो उचीज प्रीपोजिशन कर लाता है और यहाँ जोड़ना है दो संटेंसेज को एक संटेंस यहाँ है, जिसको क्लाउज करते हैं और एक संटेंस यहाँ है, जिसको क्लाउज करते हैं ना बूलिये तो दो clauses को जोड़ना है तो preposition की जरुवत पड़ेगी या conjunction की तो एदि 10 minutes बाद में लिख देदें तो preposition हो जाएगा इसलिए उगलत हो गया अब बूलिए 10 minutes का हा गया यहाँ पर 10 minutes adverb हो गया और बाद में आएगा तो एद 10 minutes क्या हो जाएगा ना उन हो जाएगा फरक समझ में आया कि क्यों नहीं होता है उल्टा लिख देंगे तो क्या गवड़ा जाएगा तो हमको दो clauses को जोड़ना इसलिए conjunction चाहिए इसलिए before के बाद 10 minutes नहीं लिख सकते है आई होप कि किलेर हो गई होंगी चीज़े हाँ ना बुलो हाँ ना ठीक है एक एक्जामपल और दें क्या आज आज हो जाए आज हो जाए कासमीर भी सिग्या हो जाए क्या क्या ड्रीम है बुलिए हम सीखना चाहते है लेकिन आपको पता है कहावत है हिंदी में बुढ़ा सुगा पोस नहीं मानता है मतलब कि आदमी जब बुढ़ा हो जाए तो सीखने का काबिल नहीं रहता है हाँ लेकिन हम सीखेंगे हम आप लोगों का कोर्स करवा देंगे तब हम आप लोगों में से जो सबसे brilliant student आएगा test में पास होके उसको हम अपना teacher बनाएंगे कश्मीरी सीखने के लिए और उसको fee भी देंगे कश्मीरी सीखाने का अब जिसको चाहिए वो अपना मेहनत करो जितना fee हम लेते हैं अपने offline class में उतना देंगे online में पढ़ाने का कितना लेते हैं 3500 चलिए एक example लेते हैं ठेक है सिख्षक के सिख्षक मतलब teacher के आने से 15 मिनट पहले बच्चे क्लास में पहुँच गए थे बच्चे क्लास में पहुँच गए थे वाँ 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 क्या बात है सिख्षक के आने से 15 मिनट पहले बच्चे क्लास में पहुँच गए थे अब देखिए फिर से दो काम हो गया किसका क्या क्या काम हुआ उट टीचर हम हैं आज के लिए और बच्चे आप लोग हैं आज के लिए अब लोग पहले पहुच गए थे न हमसे आज है आज हमको लिट हो गया तो अब बने ये ट्रांसलेशन बनाईएगा तो क्या बनेगा बोलिए पहले किसका बनेगा है ना तो दे स्टूडेंट्स कौन से टेंस में जाएगा हैड एंटर्ड दे क्लास या ज्वाइंड दे क्लास राइट और इसके बाद क्या जाएगा बोलो दे टीचर केम दे येस टीचर केम किस कंपनी का फेविक और डाले ये बता दो बिफोर कंपनी का डालेंगे बिफोर अकेले रहेगा कि अपने साथ कुछ और लेके आएगा 15 मिनट क्या अभी भी किसी को परिशानी है इसको सीखने में ऑनलाइन वाला बच्चा कोई नहीं बोल रहा है क्यों नहीं कोई परिशानी नहीं है हमने बोला कि आज आज आप जितना हल्ला कीजिए आप रिकॉर्डिंग में आवाज नहीं जाएगा तो एक एक भाई साब पूरा हल्ला करके दिखा रहे है कि अच्छा देखिए हम आवाज पहुचा देते रिकॉर्डिंग रिकॉर्डिंग में मेरे आवाज के अलावा किसी का आवाज नहीं जाएगा चाहे जितना बदमासी कर ले कोई हम बोले ना कि हम पापा है तुम लोग बच्चा है हमको मज़ा आता है ऐसे बदमासी करड़े में हमको भी ये किलियर हो गया सबको थोड़ा सा और वैरियेशन देखोगे इसमें वैरियेशन थोड़ा सा और देखना चाहोगे ये सब एक भी चीज हम फालतू नहीं पढ़ा रहे है सब एक्जाम का पॉइंट पढ़ा रहे है कोई ये सोच के छोड़ देगा कि नहीं नहीं फालतू चीज पढ़ाते है नहीं पढ़ना है आँं आँं हो जाएगा उसका ठीक है देखो एक example, बहुत मज़िदार दे रहे है, ठीक है? छिच्छक के आने से कितना देर पहले? देर पहले बच्चे क्लास में पहुँच गये थे. बच्चे क्लास में पहुँच गये थे. ठीक है? आप में से किसी में दम है इसको परियास करने का कि हम बनाने का कुशिश करते हैं. ठीक है? तो हम बता रहे हैं अभी इस translation को. देखो, जैसे हमें, हाँ बुलो. देखो, कोई नहीं, कोई नहीं, अब आप देख लो, आप लोगों ने बहुत कुस्ती खेल ली, आप यहाँ पर आराम से देखो कि कैसे दाउंपेच लगता है इसमें. अच्छा देख रहे हैं, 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 देख अली की महर बहुत जरूरी है मेरे भाई राइट है उसके बिना दर कुछ नहीं होने वाला है अली के महर के बिना दर कुछ नहीं होगा बात बात में हम बहुत सारा बात बूल देते ना अच्छा देखो पहले देखो सिखा रहे है उसको सिखो हमने कहा कितना पाठ है कौन-कौन चिछक का आना अब बच्चों का आना पहले किसको बनाओगे बच्चों को पहले बुलाओगे बुलाओ बच्चों को, क्या बोलते हैं, बोलो the students देखो बेटा, जो हम जो पढ़ा रहे हैं, वो जटिल चीज है ठीक है, लेकिन हम कोशिश कर रहे हैं कि इसको आसान बना दे तुम्हारे लिए कम न होगा कम V1 है, V2 came है और V3 क्या है, कम फिर हो जाता है ठीक है, फिर teacher कहा न, बोलो the teacher came online बच्चे, सारे इतना तक क्लियर हो गया है न, इतना तक क्लियर है न, हाँ न, बोलो न online वाला कोई बोल ही नहीं रहा, हम कैसे पढ़ाएंगे हाँ, चलो देखो पहले, पहले तो क्या बोलोगे, बोलो before और जैसे यहाँ पर रहता था, गौर से समझो, यहाँ पर रहता था तो क्या लगा देते थे, 15 minutes तो उसी तरह यहाँ पर कितना देर है, तो कितना देर का अंगरी जी लगा, तो पता है तुमको how long होता है how हाँ, उस अब कोई नहीं सही है, how much time इसा मत लिखिये, लोग समझ जाएंगे लेकुन वो standard English, नहीं है, सीखना है तो substandard के standard, standard सीखना है, आप देखे, how long before जब आपने लिखा, how long लिखा है, तो how long तो question word है ना, हाँ या ना बुलिएगा, देखो, देखो, अभी देखो क्या है ना, कि how long क्या है, question word है, इस तो पता है ना सबको, और question word को कहा होना चाहिए, बीच में, अंत में, शुरू में, कहा होना चाहिए, तो ये तो गलत जगा है ना, question word का, गलत जगा है तो उसको सही जगा लाओ, कहां जाएगा ये, how long जाएगा, ठीक है, अभी ज़रा एक, 37 से खाली आप देते रहना, बीच में ऐसे नहीं बोलना कुछ भी, अब देखो, how long किस से जुड़ने के लिए आया था, हाँ, before भी तो चला जाएगा ना, उसके साथ, क्यों, क्योंकि, यारी, how long, जब, how long यारी निभाया था, बीच में आके, before के साथ, तो before भी तो अब यारी निभा नेकले आया था, the teacher came को जडने के लिए आया था, तो अब उभी यारी निभायगा कि नहीं निभायगा, उभी बोलेगा ना, कि अरे, तुम चला गया, तो हम किसके साहरे यहां पे जुड़े रहेंगे, तब बोला, हमको नहीं पता है, हमको जाना था, क्योंकि, how long आगे चल गया तो हम उसके बिना तो जी नहीं सकते, तो how long के साथ कौन चला गया, before, और अब before के साथ कौन चला जाएगा, the teacher came, अब जड़ा गौर से मेरी बात सुनते रहना और देखते रहना, जखो जो चीजे हम पढ़ा रहे हैं, वो आपको जेनरली grammar किताब में नहीं मिलती है, इ इसका रंग इतना गाढ़ा है कि before को भी अपने साथ मिला के question word के category में ले लिया, अब before आया तो जिसको भी मिलाएगा तो मिल के सब क्या चला जाएगा, question word की category में, तो question word इतना लंबा हो गया, और कभी भी हम question word को आगे लिखते हैं, तो उसके बाद auxiliary verb लिखते हैं, कुछ य लिखते हैं, बताओ, नहीं sir, main verb लिखते हैं, हाँ या ना, तो अब हमारे पास auxiliary verb कौन बचा, main verb कौन बचा, और subject कौन बचा, तो arrange कर दो ना भाई, कौन मना कर रहा है, head, the students, come, अब चुके आगे question word हो गया है, तो अंत में क्या होगा, question mark होगा, ठेक है, हाँ, अच्छा कौन है, जो class में आ करके बच्चा को खिला रहे हैं, तो मतलब उसी वानी हैं फिर से क्या, कि गाना गाना पड़ेगा, ये कोई और है, नाम बताइए, उनके लिए हम गाना गाते हैं, हाँ, हम अच्छा गाना सुनाएंगे, ये clear है सबको, अब बता ये कौन सा translation, उपर वाला सही माना जाएगा कि नीचे वाला, समझ में आया, कि आप कितना भी परियास कर लेते तो वाला translation आपसे नहीं बना था, जिसका हम challenge दिया थे, बन जाता क्या, नहीं बनता, एकदम exactly ऐसी, जैसे हम लिखे हैं, कि बीच में, बीच वाला बनाते हैं, और उसके बाद before लगाया, और उसके बाद the teacher came लगाया, अच्छा, उफ, मतलब उसी तरह से हो गया, कि एक लाख की lottery थी, एक नमबर से मार खा गई, किलर है सबको हाना बोलो, ऐसा एक example और इस example को आप लोग खुद से प्रयास करोगे, दें, मेरे घर पहुँचने से कितनी देर पहले बच्चे सो गए थे, मेरे घर पहुँचने से कितनी देर पहले, बच्चे सो गए थे, ठीक है, चलिए, आपका फिर से 120 सेकेंड स्टार्ट होता है, कुछ सही वाले बच्चों को हम जान बुच के गलत बोल रहे थे, ताकि कोई उसकी नकल न कर ले, क्लिएर है सबको हाना बोलो अभी तक, आप तो कन्फिूजन नहीं होना चीए इसमें, अब आईए हम लोग वैरियेशन सीखते हैं, आफ्टर का, बुले आफ्टर का क्यों सीखना जरूरी है, आप आफ्टर का मतलब जानते हैं न, कोई चीज के बाद, हाना, तो जब आप इसका सेंटेंस बनाईएगा, तो देखेगा, इसमें भी दो काम आएगा, आगे पीछे, देखिए, एक्जामपल हम दिखाते हैं आपको, जब तक आप एक्जामपल नहीं देखेंगे, मा ने मुझे फल दिया, फल समझते हैं न, फ्रूट्स, मेरे खाना खाने के बाद, मा ने मुझे फल दिया, राइट, मेरे खाना खाने के बाद, मा ने मुझे क्या दिया, फल दिया, अब बताईए कि इसमें कितना काम हो रहा है, क्या-क्या, माने मुझे ठीक है पहले कौन काम हुआ पहले ये हो गया जो काम पहले हो जाए वो कौन से टेंस में जाएगा हलाकि दिखने ना रहा पास्ट परफेक्ट जैसा तो दिखने वाल हाँ उससे कोई मतलब नहीं है जो काम बाद में हुआ वो कौन से टेंस में जाएगा पास्ट इंडिफनेट ठीक है देख लेते हैं देख लेते हैं कमेंट्स पहले जड़ा साथ देख लें इधर ठीक है हाँ क्योंकि complete है जो हिस्सा complete दिखेगा उसी का translation पहले बनाया जाएगा complete part complete part का translation पहले बनाया जाएगा तो मा ने मुझे फल दिया इसका translation पहले बनाईए my mother my mother gave me क्या दिया माने मुझे fruits और मेरा खाना खाना कौन से टेंस में जाना चाहिए I had taken या eaten food clear है और बीच में किस company का फेवी कॉल डालिएगा बात समझ में आई online के सभी बच्चों से मुझारिश करेंगे कि हमने आपको बोल करके पढ़ने की छूट दी है हमने settings किया है ताकि आप अच्छे से class जैसा feel ले पाओ इसलिए नहीं कि आप उधर 29 करो 29 करोगे हम mute कर देंगे ठीक है तो इसलिए मेरी मजबूरी समझो कि mute करना पड़ेगा भगवान जी ने कहा है कि जो हल्ला करें उसों mute करो इसलिए हल्ला मत करो लड़किया हल्ला करते हैं तो लड़कियों के नाम का गाना गादो अपने आप चूप हो जाएंगे अब तो उतना हमको सबका गाना लिखवाना पड़ेगा ना सबका लिखावा थोड़ी होता है यह किलेर समझ में है सबको हा ना बोलो और ऑनलाइन वाले बच्चे भी बोलेंगे हाँ ठीके अब ज़रा देखिये इसमें वैरियेशन डालें क्या हम थोड़ा सा बूलो ना वैरियेशन डालें क्या थोड़ा सा मेरे खाना खाने के 10 मिनट बाद माने मुझे फल दिया फिर से, फिर से, फिर से, बस फट से बन जाएगा, अब तेजी हो गया तुम लोग ना, मेरे खाना, खाने के दस मिनट बाद, टच करो, देखते हो न, कहां होता है, माने मुझे फल दिया, माने, मुझे फल दिया, फल दिया, राइट, चलो इस वैरिएशन को खुद से बनाओ, फट से बनाओ, इस वैरिएशन को, चलो, ऑनलाइन में भी सब बच्चों का सही सुनाई पड़ा, देखे, क्या बनेगा, माई मदर गेव मी फ्रूट्स, अना, गेव मी फ्रूट्स, अना, गेव मी फ्रूट्स, या टेकन भी बोल सकते हो, फूट, राइट, या माई फूट, दोनों से यह, हना, तो यह वाला तुमने जो पार्ट सही कर लिया ना, तुम लोगों ने, यही स्मार्टनेस है तुम लोगों की, बहुत अच्छा किया तुम लोगों, I hope कि आफ्टर में भी variation के लियर हो गया है, एक example और देते हैं उसी तरह से question वाला, तैयार हैं अप लोग? हाँ, मेरे खाना खाने के कितनी देर बाद माने मुझे फल दिया? मेरे खाना खाने के कितनी देर बाद माने मुझे फल दिया? दिया, ठीक है, ये variation है आपका, question वाला, I hope कि इसको भी आप लोग बना ही दोगे, हाँ या ना बुलो, बनी जाएगा आप लोग से, मेरे खाना खाने के कितनी देर बाद माने मुझे फल दिया, हाँ या ना, चलो, बनाईए, बुलिए, ठीक है, फिर से देखिए, कितना पार्ट, मेरा खाना खाना, और माने मुझे फल दिया, पहले कौन से पार्ट का बनेगा, माने मुझे फल दिया, माई मदर, गेव मी, फ्रुट्स, राइट, और यहाँ पर चला जाएगा मेरा खाना खाना, राइट, आई हैड, हाँ, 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 बीच में जाएगा ना, हाँ, लोंग आफ्टर, ठीक है, मेरे साथ कलम में चलाओ, कलम रखो अब नीचे, मेरा चल रहा है तो, कलम नीचे रखो, लेकिन ये तो सही position नहीं है न, how long का, क्यों नहीं है, क्योंकि question word है, आगे जाना चाहिए, तो how long आगे जाएगा तो कैसे होगा, बताओ, how long after पूरा एक साथ चला जाएगा पहले, और उसके साथ कौन चला जाएगा, I had taken food, I had taken food, यहां तक जाएगा, यह आपका पूरा का पूरा क्या हो गया, बन गया question word, यह question word बन गया पूरा, हाँ यह ना बूलिए, और उसके बाद आपको चाहिए, यहां पर क्या, auxiliary verb, और उसके बाद क्या चाहिए, subject, और उसके बाद क्या चाहिए, main verb, तो आपका जो बचा हुआ पार्ट है, उसी में न दिखिएगा, तो इसमें तो V2 है, auxiliary verb तो दिखी नहीं रहा है, तो auxiliary verb अगर दिख नहीं रहा, तो इसमें V2 में से निकालना पड़ेगा न, निकालोगे तो क्या न तो क्या हो जाएगा, give, ठीक है, और, हाँ, हाँ, me, fruits, question mark, क्या नाम है तुम्हारा पिटा, हाँ, कशिष, देखो, absent रहो तो इससे नाम ज़्यादे याद रहेगा, ठीक है, absent रहने से बच्चों का नाम याद रहता है, teacher को, ठीक है, कशिष का सही था, लेकिन हम फिर से जान बुझके वैसे ही किया थे, हाँ, I hope कि ये वाला concept भी clear हो गया है सबका, क्या भी कोई confusion है, नहीं है ना, पक्का ना, How long after I had taken food, did my mother give me fruits, ठीक है, अब ही चलो, अब अगला concept लेके चलते हैं, बहुत धांसू और मज़िदार है, सीखना चाहते हो, Online वाले बच्चे बोलिए, Indirect Narration में Past Perfect, का यूज, चलिए, कुछ बच्चे कह रहे हैं, कुछ, Past Perfect, Indirect Narration में Past Perfect, कैसे यूज करेंगे, क्यों यूज करते हैं, ठीक है, हम एक example से आपको पहले समझाएंगे, उसके बाद फिर बात आएगे, और जितना भी Past Perfect का पॉइंट देखिएगा, उसमें से जो Basic Concept हमने आपको बताया है, कि जो काम Past में पहले हो गया, वो Past Perfect होगा, और जो बाद में हुआ, वो Concentence होगा, Past Indefinite, बस यही Concept हर जगा चलेगा, Narration में भी जैसे देखिएगा, आप ऐसा Sentence लिखते होंगे, Direct Narration में, He said, comma inverted comma, they have stolen the watch, stolen the watch, Full Stop, बंद कर दिये, आप जराग और से देखो कि यह क्या है, Past है, और यह क्या है, Narration आता है, Change करने है, Narration आता है, Change करने है, कभी पढ़े हो कि नहीं, बच्पन में, पढ़े हो, याद है कुछ है, कोशिश करके देखो तो कैसे होगा, Narration चेंज करोगे, तो कैसे बनेगा, Indirect Narration, कैसे चेंज करोगे, He said, that, they, had क्या, taken नहीं, stolen था न, stolen the watch, सब लोगों ने सही बना दिया, लेकिन मेरा एक सवाल है, जवाब दोगे, आपने इस Present Perfect को Past Perfect में बदल दिया न, क्यों बदल दिया, क्योंकि यहाँ Past था, Reporting Verb Past में रहे, तो Reported Speech के Present Perfect को किसमें बदल दिया जाता है, ठीक है, अच्छा, फिर एक सवाल और था मेरा, कि अगर ये जो आपका Past में Reporting Verb रहता है, आपका जो Reporting Verb पास्ट में रहता है, तो Present Perfect से किसमें बदल दिया जाता है, क्यों ऐसा किया जाता है, Past रहने पर ही Present Perfect से Past Perfect में क्यों बदल जाता है, सवाल ये है, तो हम बताएं चलिए बड़ा straight forward बच्चा है बड़ा honest बच्चा है फटाक से बलो नहीं मालूम होतना बता है ही नहीं गया मालूम कहां से रहेगा तो सुनिए देखिए यहां दो काम हो रहा है गौर से देखिएगा एक काम हो रहा है कहने का कि उसने कहा हाँ या ना बोलो एक काम हो रहा घड़ी चुराने का हाँ या ना बोलो दोनों काम past का है हाँ या ना बोलो लेकिन इक कहा past में उसके पहले उन लोगों ने चुरा लिया तब ना बोला कि चुरा लिया है उन लोगों ने क्या बोला घड़ी चुरा लिया है तो जिस समय बोल रहा था पास्ट में उस समय चोरी हो चुका था तो बोल रहा था पास्ट में और उस समय चोरी हो चुका था यह पहली हो चुका था तो पास्ट में बोल रहा था इसलिए पास्ट इंडिफिनिट हो गया अब past के पहले चोरी हो चुका था तो कौन से टेंस होना चाहिए हम तो वही concept ही पढ़ा रहे है तो यह जो आपको rules पढ़ाये जा रहा है rules नहीं है narration का यह past perfect का concept है जिसको narration के रूप में, rule के रूप में आपको रटवाये जा रहा है संतोस कुमार संतोस हो रहा है हा ना तो एकदम समझ भ्या रहा है ना और यही सब concept पकड़ करके हम आपको जब narration पढ़ाएंगे तो painless narration पढ़ाएंगे तो गर्दा बवाल वाला painless narration होगा pain मतलब दो गो pain होता है गो pen pen उभी less कर देंगे कलम चला नहीं नहीं मुझबानी बन जाएगा orally बन जाएगा और एक PIN बोले उख कई से less होगा सर तो narration बनाने में बच्चों को बहुत pain होता है इतना सारा rules regulations याद रखना पढ़ता है सब rules regulations को bypass करके हम लोग किनारे से निकल जाएंगे अब फिर भी सही बनेगा 100% highway में पकड़ लेंगे ठीक है तो यह वाला concept clear हो गया सबको अब जो है थोड़ा इस concept को जितना हम लोगों ने भी देखा था पास्ट परफेक्ट का एक concept हम लोगों ने पकड़ा और उस concept को पकड़ के सुरू से चल रहे है कौनसा concept पकड़ा कि जो एक मिनट पहले हमको बोलने दिये जो past में काम हुआ वो past indefinite और उसके पहले जो हो गया वो past perfect अब यह जो concept हम बता रहे थे कि narration वाला जो point है यह भी past perfect का concept ही है इसको narration के rule के रूप में सिर्फ रटवाया जा गया है आपको बचपन से यह रटटा आप मारिएगा अपने छुड़े भाई भाई भनों को रटटा मारना सिखाईगा कभी नहीं रटटा मारना है ठीक है concept प अब जो हम आपको आगे बताने जा रहे हैं उसमें past perfect का यह basic concept थोड़ा मार खाएगा उसको थोड़ा पूरा नहीं ठीक है चलिए इसको देखते हैं पहले example बोली सर आप पहले example ही क्यों लेते हैं दुनिया में पहले grammar का रूल्स नहीं बनाता है पहले लोगों ने बोलना ल लिखना सीखा था और उसको देख करके कुछ विद्वानों ने grammar rules मना दिया ठीक है रिश्व आप क्या लिखने में busy हो क्या लिख रही हैं आप वो जो हम पढ़ारे board पे से note कर रही हैं दिखाए कॉपी दिखाए चलि देखिए बड़ा simple सा एक sentence है हिंदी में मेरे दिमाग म बोलें यदी आप 26 जनवरी को यहां आते यहां आते तो आप जलेबियां खाते राइट क्या इसका मतलब आये की नहीं आये जिसके बारे में बोला जा रहा हुआ है की नहीं आये नहीं आये जलेबियां खाये की नहीं खाये अभी का बात हो रहा है कि बिता हुआ टाइम का बात हो रहा है एनि बिता हुआ टाइम में काम हुआ की नहीं हुआ हाँ तो बित गाथ अने का, जिलेबियां खाने का. ये condition है, देखो. कि जिलेबियां खापाते, कब खापाते, भई? आते तो. तो ये condition है. हैंबा, ये क्या है? condition है. फुल्फिल हुआ क्या उनफुल्फिल रह गया? fulfill नहीं न हुआ? तो ये condition है, जो uncomfortableed रह गया. देख रहे हैं, देख रहे हैं, unfulfilled रह गया, right है कि wrong है? और यह unfulfilled condition कब रह गया? Past हाँ यह ना बोलो, past में ही रह गया ना? इसलिए result भी fulfilled हुआ कि नहीं हुआ? जब condition पूरा नहीं हो तो result कहां से मिलेगा? राइट है? तो इसमें भी हम लोग past perfect use करते हैं आप जानना चाहते हैं कैसे? जी, ऐसे if, अगर या यदी के लिए, subject, चुकि कांप, हाँ, पकड़े हो हाँ ना? अब इधर वाला क्या होगा? जलेबियां खाते हैं इसका होता है subject, would, have, with three object बहुत कठी नहीं है ना? if हाँ had come अभी पढ़ाय हैं, come होगा? here on 26th January you हाँ, जी, would have eaten जेलेबी जेलेबी का अंगरेजी हमारे एक सर ने हमको सिखाया था round, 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 stop नहीं आ सकता, क्यों फूछो? good model verb है, model verb के साथ भीवन आना चीए head v2, v3 है, भीवन है ही नहीं, कैसे आएगा? ठेक है? अच्छा, आप चाहो तो इसको पूरा reverse order में लिख सकते हो रुकी न अभी हम बता रहे हैं, पहले उसको आगे ले आईए यू वुड हैव, हाँ, इटन जलेबियां, जलेबियां नहीं लिखा सकता है, क्योंकि वो इंदी का plural है, आप ज़्यादा ज़्यादा जलेबीज कर सकते हो, राइट? इफ, हैड केम होगा की कम होगा, केम बार-बार सिखा रहें फिर क्यों गलती कर रहे हो, हाँ, on 26th January, अच्छा एक और कमाल की बात बता दे हैं, हाँ, कमाल हम पर गुसा नहीं होगा, कि मेरा बात क्यों बता दी आप, अच्छा, इस इफ को आप चाहें तो गाइब कर सकते हैं, और इफ को गाइब करेंगे, तो कैसे लिखाएगा, बोलो, रुकहिया, हाँ, नहीं, खाले, हैड आगे चला जाएगा, देख रहे, देख रहे, देख रहे, भाई, देख रहे, रुकना, देख रहे, कमेंट भीज